हेलो एवरिवन वेल्टकम बैक आज हम एक बहुत ये पॉपलर चाइनीज ड्रामा दी बिग बॉक्स को एक्स्प्लेइन करेंगे इस ड्रामी के में लीड है हैं हैंसम हो आंग जिन जिसने स्कूल बॉय का रोल किया है और फीमेल लीड हैं क्यूट एक्टर्स इलिनर ली ज्या दोनों बाते करते हुए जा रहे होते हैं लेकिन तब भी हम दैनीज ये को देखते हैं वो भी अपनी साइकल पे स्कूल जा रहा है येजी की जब उस पे नजर पढ़ती है तो कहानी फ्लेश बैक में चली जाती है और दिखाया जाता है कि ये दोनों किंडर गार्डन में एक ही स्कूल में थे पर देनी हमेशा क्लास प्रेजिडेंट होता था ये दोनों एक दुसरे को बच्पन से डिसलाइट करते है मैंने तुम्हारे साथ बरबाद किये अब मैं नियू स्कूल जा रही हूँ देनी उसे कोई जवाब नहीं देता येजी अपने ब्रॉदर को चलने को कहती है पर बाद में वो नोटिस करती है कि ससरा देनी तो उसके पीछे पीछे है साइकल पे वो दिल ही दिल में कहती है कि अबे जा दूसरी तरफ काफी बरदाश्ट करने के बाद येजी के पेशन जवाब दे जाते है वो अपने ब्रॉदर को रुकने को बोलती है और देनी से कहती है कि क्या मसला है अपनी तरफ जाओ पर वो ये कहके चला जाता है कि मैं तो स्कूल जा रहा हूँ यही मेरा रूट है उसके बाद हम रिच गल शिन्ही को देखते हैं वो भी स्कूल जा रही है आगे जानते हैं इसके बारे में दूसरी तरफ येजी अपनी जर्णी पूरी करने के बाद स्कूल पहुंचती है और उसे हम बहुत ही खुश देखते हैं क्यूंकि उसका दुश्मन अब उसके साथ नहीं पड़ेगा वो खुशी-खुशी क्लास की तरफ बढ़ती है येजी जब क्लास का दर्वाजा ओपन कर की आति और फरस्टेट होके कुछ यह ची खुश जगती है आकर उसे कलास में जाना पड़ता है वह घुसे में अपने आप से कहती है कि यह क्यों है इस कलास में दैन यह कहता है कि एक कोर्स मिस करके येजी उसे कहती है कि तुमने मेरे नौ साल बर्बाद किये पर अब मैं त क्लास में देख जलसी जाती है टीचर इंटर होता है सब स्टूड़न्स अपने आपको इंट्रियूस करने लगते हैं देन यह सब को बताता है कि वो 9 साल तक मॉनिटर रह चुका बार में येजी आती है वो खुद येजी सोच में पर जाती है क्योंकि वो हर्गिस नहीं चाहती कि देनी फिर से क्लास मॉनिटर बने। सब को खामोच देक्ट टीचर कहता है कि ठीक है देनी ही क्लास मॉनिटर होगा पर ये सुनके येजी फॉरण से अपनी सीट से उठती है और चीक के कहती है रुको मैं इसके अगेंस्ट इलेक्शन लड़ूगी टीचर कहता है ओके कल इलेक्शन होगा तुम दुनों टाइम पर पहुंँ जाना देनी येजी से कहता है कि ये तुम क्या कर रही हो वो कहती है तुमращ रोक रही हूं उसके बाद नेक्स डे हम बिचारे देनी को स्कूल आते देखते हैं पर बिग बॉस यानि येजी भी आ रही होती है वो उसे देक बहान बाजी से उसका बेक जीन के फैंक देती है ताके दैनी स्कूल टाइम पे ना पहुंचे और वो एक्साइटेड होके गलत डायरेक्शन में निकल पड़ती है येजी की साइकल का बाद में एक्सिडेंट होता है रिच गल्स शिन्ही की कार से वो लड़की उसे पैसे देती है ताके मैटर एंड हो जाए और उसे ही है कि तुम गलत रस्ते जा रही हो लेकिन येजी को पैसों की फिकर नहीं उसे अपने दुश्मन को मॉनिटर बनने से रोकना है वो पैसे उसके मूँ पे मारके चली जाती है दूसरी तरफ हैंसम बॉई दैनी स्कूल पहुंच के इलेक्शन स्पीच शुरू करता है पर द आउडेटेट स्टफ यूज नहीं करते दोनों बॉइस एक पैर स्केटिंग शूज येजी को देते हैं वो रेसिंग के लिए तयार होती है और जैसे तैसे करके इसकूल के बाहर पहुंच जाती है दोनों बॉइस क्लास पहुंच के टीचर को मॉनिटर नेम अनौन्स करने स रोकते हैं और कहते हैं कि पहुंच चुकी हमारी बिग बॉस येजी आके अपनी स्पीच चुरू करती है पहले तो वो शर्मीनी लगती है पर बाद में अपने दुश्मन देनिये को देख वो जोश में आ जाती है और वन्डरफुल स्पीच देती है सब स्टूडन टेबल क किसी ने कुछ और लिखा होता है आप वीवर्स बताएं क्या आपने कभी ऐसे वोर्स डाले हैं बेरहाल टीचर अनॉंस करता है कि ग्लास मोनिटर येजी होगी ये सुनके उसकी खुशी पे इंतहा हो जाती है क्योंकि आखरकार उसने अपने चाल्ड हुर एनिमी को मोनिटर विन करके क्लास से भाग गई उसके बाद एक और भी इलेक्शन हुआ था जो इंपोर्टन था वो मैं चीट किया अब मेरे पास बहुत से पावर होंगे उसकी बाते सुन येजी शोक्त हो जाती है क्योंकि अब उसे दैनी के अंडर रहके काम करना होगा उसकी सारी मैनत जाय हो गई है वो जोश में होश खो बैटी थी क्लास कमिशनर का इलेक्शन छोड़के भाग गई नेक्स दे फिर भी हम येजी को खुश देखते हैं वो दैनी को टीज करते हुए कहती है कोई हेल्प चाहिए क्या पर वो कहता है कि जल्दी तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम भी भी नहीं होगा उसके बाद टीचर येजी को मॉनिटर की दर्दनाग जिम्मेदारियां बताता है लिस्ट सुनके येजी टेंशन में आ जाती है और सोचती है कि कहां फस गई येजी हार नहीं मानना चाहती देनी के सामने उसकी एक फ्रेंड उसे एडवाज देती है जि येजी को परिशान देख देनी इशारा करके कहता है कि पंदरा दिन येजी क्लास से चली जाती है इस्टूडन उससे हेल्फ मांगते है पर वो सबसे कहती है कि तुम खुद कर सकते हो बाद में वो दूसरे इस्टूडन पकड़ के उनको काम सौबती है क्लास में आके उसे चलता है कि उसे दो एपस्ट स्टूडन को इसकूल वापस लाना है फिर वो प्लैन बनाती है ताकि ये रिस्पॉंसिबिलिटी भी देनी के साथ शियर करें वो उसे तीस करके डर पोक कहने लगती है और बैट लगाती है कि जो पहले इनको लाएगा वो जीतेगा एड़ दी ये जी जाती है फीमेल स्टूडन जूशन के पास और उसे समझाने लगती है पर वो इसकूल वापस नहीं जाना चाती ये जी हर वो वे यूस करती है जिससे जूशन तंक होके उसके साथ चले जैसे वो लाइट आफ करती है पर उसके पास पावर बैंक्स है ये जी उसकी व सास कमिशनर हूँ तुम्हें इसकूल वापस जाना चाहिए पर आइडल जाने से डरता है क्यूंकि इसकूल के फर्स दे पे उसको फैंस ने पहचान लिया था वो उसके पीछे पड़ गए थे एड दी एन्ड वो मान जाता है दूसरी तरफ जूशन हार मानती है वो भी चलने को तयार होती है दैनी और येजी दोनों को ले आते हैं स्कूल पर वो दोनों फिर से लड़ पड़ते हैं येजी उसे कहती है कि मैं तुमसे बहुत नफ़त करती हूँ मैं कभी भी तुम्हें बढ़र वाचिए और सुब्सक्राइब